प्यारे बच्चों, आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ के अर्थशास्त्र में लागत का न्यूमेरिकल, जैसे टेबल में अगर औसत लागत, कुल लागत, सीमांत लागत ज्ञात करना आए तो हम लोग कैसे उसको ज्ञात करेंगे, इस चीज़ को समझेंगे। बच्चों, मैंने एक ऑनलाइन टेस्ट सीरीज का निर्माण किया है गूगल फॉर्म के माध्यम से। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को क्लिक करके आप उस ऑनलाइन टेस्ट को दे सकते हैं और अपना मूल्यांकन स्वयं कर सकते हैं। चैप्टर बाय चैप्टर टेस्ट का निर्माण कर रहा हूँ, आप ज़रूर वो टेस्ट लिखें और अपना मूल्यांकन करें। बच्चों, शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि जो कोई मेरे चैनल Economics+ पर नए हैं, कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को दबा दे, जिससे मेरे प्रत्येक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। निम्न तालिका को पूर्ण करें। उत्पादन की इकाई एक दो तीन चार दिया हुआ है, कुल लागत बीस छब्बीस उनचालीस साठ दिया हुआ है। सीमांत लागत और औसत लागत ज्ञात करना है। तो सीमांत लागत का फॉर्मूला होता है MC बराबर T C N minus T C N minus one. T C N हो गया, मान लिया हम दूसरा इकाई का निकालते हैं तो टी सी एन हो गया मेरा छब्बीस और एन माइनस वन हो जाएगा बीस, बराबर हो जाएगा छः। उसी तरह टी सी बराबर T C N minus T C N minus one, मतलब टी सी एन हो जाएगा उनचालीस minus T C N minus one हो जाएगा छब्बीस बराबर तेरह। इसी तरह हम साठ में उनचालीस को घटाएंगे तो इक्कीस। अब औसत लागत, तो औसत लागत का फॉर्मूला होता है ए सी बराबर टी सी बट्टा उत्पादन की इकाई या मात्रा। तो एक को बीस में एक से भागा देंगे तो बीस, छब्बीस को दो से भागा देंगे तो तेरह। उसी तरह तीन को उनचालीस में भागा देंगे तो तेरह और चार को साठ में भागा देंगे तो पंद्रह। औसत लागत ज्ञात हो जाएगा। एक फर्म की कुल स्थिर लागत दो सौ रुपया है। निम्नलिखित तालिका से कुल परिवर्तनशील लागत TVC, कुल लागत टीसी, औसत परिवर्तनशील लागत एवीसी तथा औसत लागत AC ज्ञात करें। तो स्थिर लागत मतलब होता है जो लागतें उत्पादन में परिवर्तन के साथ, मतलब उत्पादन घटे चाहे बढ़े, जो लागत स्थिर रहती है वो स्थिर लागत कहलाती है। तो कुल लागत का फॉर्मूला होता है TFC plus TVC. TFC हो गया मेरा कुल स्थिर लागत, TVC कुल परिवर्तनशील लागत। अब यहाँ मेरा कुल स्थिर लागत दो सौ है, तो कुल स्थिर लागत में दो सौ, प्रत्येक उत्पादन की मात्रा में अगर वृद्धि हो रही है तो मेरा स्थिर लागत दो सौ पर ही स्थिर रहेगा, तो दो सौ दो सौ सब में लिख दिए।
अब हम लोग सबसे पहले यहाँ क्वेश्चन में सीमांत लागत दिया हुआ, तो सीमांत 200 में ये स्थिर लागत को जोड़ देंगे तो कुल लागत मेरा कितना हो जाएगा 400। फिर 400 में इस सीमांत लागत को जोड़ देंगे, 150 को जोड़ेंगे तो 550, 550 में 120 को जोड़ेंगे तो 670, 670 में 150 जोड़ेंगे 820, 820 में 210 20 और फिर 10 20 में 270 को देंगे तो 1290 और 1290 में 350 को जोड़ेंगे तो 1640 होगा। कुल स्थिर लागत मेरा 200 फिक्स है। अब कुल परिवर्तनशील लागत, तो कुल परिवर्तनशील लागत टीसी बराबर TFC plus TVC, तो TVC बराबर हो जाएगा TC minus TFC, अर्थात TC में TFC को घटाएंगे तो TVC ज्ञात होगा। तो घटाते हैं हम लोग, TC में TFC को घटाना तो 400 में 200 घटा देंगे तो TVC 200 हो जाएगा, 550 में 200 को घटा देंगे तो 350, 670 में 200 घटा देंगे तो 470, 820 में 200 घटा देंगे छः छः सौ बीस, दस सौ बीस में 200 घटा देंगे 820। इसी तरह हम इसको कुल लागत को कुल स्थिर लागत में घटाएंगे तो कुल परिवर्तनशील लागत ज्ञात हो जाएगा। अब औसत परिवर्तनशील लागत, औसत परिवर्तनशील लागत का फॉर्मूला होता है ए वी सी बराबर टी वी सी बट्टा उत्पादन की इकाई या मात्रा या क्यू जो बोले आप, मतलब मात्रा से कुल परिवर्तनशील लागत में भाग दे देंगे तो मेरा औसत परिवर्तनशील लागत ज्ञात होगा। तो भागा देते हैं, मात्रा है मेरा एक और कुल परिवर्तनशील लागत है 200, तो एक को 200 भागा देंगे तो 200, दो को भागा देंगे 350 में 175, 300 भागा देंगे 470 में तो एक सौ छप्पन पॉइंट छः और चार को भागा देंगे 620 में तो 155। इसी तरह इसको इससे भागा देते जाएंगे, औसत परिवर्तनशील लागत ज्ञात हो जाएगा। औसत लागत, तो औसत लागत का फॉर्मूला होता है ए सी बराबर टी सी बट्टा क्यू, मतलब कुल लागत को उत्पादित इकाई से भागा देने से औसत लागत ज्ञात होता है। तो कुल लागत है मेरा ये और उत्पादन की इकाई है ये, तो उत्पादन की मात्रा से भागा दें, एक को 400 भागा देंगे तो औसत लगा 400, दो सौ, सॉरी दो को भागा देंगे 550 में तो 275, तीन को भागा देंगे 670 में तो 223.3, इसी तरह चार को भागा देंगे 820 में 205। इस तरह इसको उत्पादन की मात्रा को कुल लागत में भागा देंगे तो औसत लागत ज्ञात हो जाएगा। क्वेश्चन, निम्नलिखित तालिका से औसत स्थिर लागत, औसत परिवर्तनशील लागत और कुल स्थिर लागत ज्ञात करें। इकाइयाँ एक जीरो एक दो तीन चार दिया हुआ है, कुल लागत मेरा अस्सी एक सौ दो एक सौ बाईस एक सौ चालीस एक सौ छप्पन दिया। औसत स्थिर लागत, तो औसत स्थिर लागत क्या हो जाएगा? तो सबसे पहले हम लोग कुल स्थिर लागत को ज्ञात करेंगे। अगर मेरा प्रश्न एक उत्पादन की इकाई या उत्पादन की मात्रा अगर एक से स्टार्ट अगर होता है, एक दो तीन चार, तो यहाँ पर मेरा क्वेश्चन में कुल स्थिर लागत मेरा दिया रहेगा। और अगर जीरो से इकाई टेबल स्टार्ट होता है तो जो कुल लागत का जीरो में जो कुल लागत होगा वही मेरा स्थिर लागत होगा। तो जीरो में कुल लागत कितना है, अस्सी, तो कुल स्थिर लागत अस्सी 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 सब में लिख देंगे। औसत स्थिर लागत ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, उत्पादन की मात्रा को हम लोग कुल स्थिर लागत में भाग दे देंगे। तो शुरू वाला खाली एक को भागा देंगे अस्सी अस्सी, दो को भागा देंगे अस्सी में चौंतीस, तीन को भागा देंगे अस्सी में साठ और चार को भागा देंगे अस्सी में चौहत्तर आ जाएगा। औसत परिवर्तनशील लागत, तो औसत परिवर्तनशील लागत ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम लोग को कुल परिवर्तनशील लागत ज्ञात करना पड़ेगा। तो कुल परिवर्तनशील लागत का फॉर्मूला है टीसी बराबर होता है T F C plus T V C, तो TVC हो जाएगा कुल परिवर्तनशील लागत T C minus T F C, मतलब सॉरी कुल लागत में कुल स्थिर लागत को घटा देंगे तो मेरा कुल परिवर्तनशील लागत ज्ञात होगा। तो कुल लागत है मेरा साठ और कुल स्थिर लागत है मेरा अस्सी, अस्सी में अस्सी गया मतलब खाली जीरो, एक सौ दो में अस्सी गया तो बाईस घटा देंगे। कुल लागत में कुल स्थिर लागत को घटाएंगे तो कुल परिवर्तनशील लागत ज्ञात होगा। तो कुल लागत है मेरा एक सौ दो में कुल स्थिर लागत है अस्सी को घटा देंगे तो बाईस, एक सौ बाईस में अस्सी घटा देंगे बयालीस, एक सौ चालीस में अस्सी घटा देंगे साठ और एक सौ छप्पन में अस्सी घटाएंगे छिहत्तर। उसी तरह अगर हम उत्पादन की इकाई से कुल परिवर्तनशील लागत को भाग देंगे तो मेरा औसत परिवर्तनशील लागत ज्ञात हो जाएगा। जैसे जीरो तो इसको खाली एक को भागा देंगे बाईस में तो बाईस, दो को भागा देंगे बयालीस में तो उन्नीस, तीन को भागा देंगे साठ में छब्बीस और चार को भागा देंगे छिहत्तर में चौदह। अगला प्रश्न, एक फर्म के बारे में सूचना दी गई है, उत्पादन की इकाई जीरो एक दो तीन छः चार पाँच छः सात दिया हुआ है, कुल लागत मेरा डेढ़ सौ तीन सौ दिया हुआ है। तो जीरो के सामने कुल लागत कितना है डेढ़ सौ, तो कुल स्थिर लागत डेढ़ सौ डेढ़ सौ हो जाएगा। फिर कुल परिवर्तनशील लागत ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, तो कुल लागत को स्थिर लागत से घटा देंगे। तो डेढ़ सौ में डेढ़ सौ गया जीरो, तीन सौ में डेढ़ सौ जाएगा तो डेढ़ सौ बचेगा, चार सौ बीस में डेढ़ सौ को घटा देंगे तो दो सौ सत्तर, छः सौ में डेढ़ सौ घटा देंगे तो चार सौ पचास। इसी तरह इस कुल लागत को कुल स्थिर लागत से घटाएंगे, ये वाला तालिका पूर्ण हो जाएगी। औसत स्थिर लागत, तो औसत स्थिर लागत को ज्ञात करने क्या करेंगे, उत्पादन की इकाई को कुल स्थिर लागत में भाग दे देंगे। तो जीरो को डेढ़ सौ में भागा देंगे, खाली एक को डेढ़ सौ में भागा देंगे तो डेढ़ सौ, दो को डेढ़ सौ में भागा दे देंगे तो पचहत्तर। इस तरह उत्पादन की इकाई को कुल स्थिर लागत में भागा देते जाएंगे, ये तालिका मेरा पूर्ण हो जाएगा। औसत लागत, तो औसत लागत ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, कुल ला, कुल लागत को को उत्पादन की इकाई से भाग दे देंगे। तो जीरो का डेढ़ सौ से खाली, एक को तीन सौ में भागा देंगे तो तीन सौ, दो को चार सौ बीस में भागा देंगे दो सौ दस, तीन को छः सौ में भागा देंगे तो दो सौ। इस तरह उत्पादन की इकाई को कुल लागत में भाग देने से औसत लागत का टेबल या तालिका पूर्ण हो जाएगी। सीमांत लागत, तो सीमांत लागत का फॉर्मूला हम लोग अभी जाने हैं, T C N minus T C N minus one, मतलब अतिरिक्त इकाई हमको ज्ञात करना है। सीमांत लागत अतिरिक्त इकाई, तो अतिरिक्त इकाई कैसे पता चलेगा? कुल लागत को घटाने से। तो शुरू ला खाली तीन सौ में डेढ़ सौ घटा देंगे डेढ़ सौ, चार सौ बीस में डेढ़ सौ घटा देंगे एक सौ बीस, छः सौ में चार सौ बीस को घटा देंगे एक सौ अस्सी। इस तरह इसको इससे घटाते जाएंगे, मेरा सीमांत लागत ज्ञात हो जाएगा। यदि एक इकाई उत्पादन संयंत्र पर TFC साठ रुपया हो तो निम्न तालिका की सभी प्रविष्टियां अंकित करें। उत्पादन दिया हुआ है एक दो तीन चार पाँच आठ, आठ कुल लागत दिया हुआ है मेरा। अब हम बताए थे कि अगर एक से शुरू होगा उत्पादन तो TFC दिया रहेगा, और अगर शून्य से स्टार्ट होगा तो जो TC में रहता है नंबर वही मेरा कुल स्थिर लागत कहलाता है। तो यहाँ एक से टेबल स्टार्ट है उत्पादन की इकाई का, तो यहाँ मेरा TFC दिया है क्वेश्चन में साठ। तो हम लोग देखेंगे टेबल को। उत्पादन की इकाई लिख दिए हैं जीरो एक से आठ तक। कुल लागत मेरा जो प्रश्न में दिया हुआ है तो जीरो के सामने साठ लिखेंगे और जो दिया हुआ उसको उतार देंगे। और TVC, तो सबसे पहले TFC जानेंगे। तो TFC मतलब कुल स्थिर लागत, तो मेरा साठ है तो साठ सब में। TVC तो TC माइनस TVC, मतलब TC को TFC में घटा देंगे तो TVC ज्ञात हो जाएगा। जैसे नब्बे में साठ को घटा देंगे तो तीस, एक सौ पाँच में साठ को घटा देंगे पैंतालीस, एक सौ पंद्रह में साठ को घटा देंगे पचपन। इसको इससे घटाते जाएंगे TVC ज्ञात हो जाएगा। अब उत्पादन की इकाई को अगर हम TVC में भागा देंगे तो ABC ज्ञात हो जाएगा। जैसे एक को तीस में भागा देंगे तीस, दो को पैंतालीस में भागा देंगे तो बाईस पॉइंट पाँच, तीन को पचपन में भागा देंगे अट्ठारह पॉइंट तीन। इस तरह उत्पादन को TVC में भागा देने से ABC ज्ञात होगा। AFC तो उत्पादन की इकाई को कुल स्थिर लागत में भाग देने से औसत स्थिर लागत ज्ञात होता है। तो शुरू ला खाली एक को साठ में भागा देंगे साठ, दो को साठ में भागा देंगे तीस। इस तरह उत्पादन की इकाई को TFC में भागा देने से AFC ज्ञात होगा। और उत्पादन की इकाई को कुल लागत में भागा देने से औसत लागत ज्ञात होगा। जैसे जीरो का खाली एक को नब्बे में भागा देंगे तो नब्बे, दो को एक सौ पाँच में भागा देंगे तो बावन पॉइंट पाँच। इस तरह इसको इसमें भागा देंगे, ये तालिका ज्ञात हो जाएगा।
MC, तो MC होता है टीसी की अतिरिक्त इकाई ज्ञात करेंगे। तो जैसे खाली 90 में 60 को घटा देंगे तो 30, 105 में 90 को घटा देंगे 15, 115 में 105 को घटा देंगे तो 10। चौथी इकाई की सीमांत लागत हो जाएगी 120 में 15 को घटा देंगे तो 5, 135 में 120 को घटा देंगे तो 15। इस तरह इसको घटा घटा के हम लोग सीमांत लागत को ज्ञात कर सकते हैं। निम्न तालिका को पूर्ण कर, उत्पादन की इकाई दिया हुआ है, कुल लागत दिया हुआ है, औसत लागत और सीमांत लागत ज्ञात करना है। तो औसत लागत और सीमांत लागत, तो कुल लागत इसको इसमें भाग देंगे तो औसत लागत ज्ञात हो जाएगा, और सीमांत लागत कुल लागत को हम लोग घटाते जाएंगे एक एक करके तो सीमांत लागत ज्ञात हो जाएगा। यूनिट ऑफ लेबर दिया हुआ है, टोटल प्रोडक्शन दिया हुआ है, एवरेज प्रोडक्शन निकालना है तो वही फॉर्मूला है। यूनिट ऑफ लेबर से टोटल प्रोडक्शन को, प्रोडक्ट को भागा देंगे तो एवरेज प्रोडक्ट निकल जाएगा, और टोटल प्रोडक्ट की अतिरिक्त इकाई ज्ञात करेंगे तो मार्जिनल प्रोडक्ट निकल जाएगा। जैसे 90 में 50 को घटा देंगे तो 40, 120 में 90 को घटा देंगे 30, 140, 140 में 120 को घटा देंगे 20, 150 में 140 घटा देंगे 10, 150 में 150 गया 0, 140 में 150 गया तो माइनस दस, और 120 में 140 घटाएंगे तो माइनस बीस ज्ञात होगा। निम्न तालिका को पूर्ण करें तो हम लोग देख रहे हैं उत्पादन की इकाई 5 तक दिया हुआ है, कुल लागत दिया हुआ है, औसत लागत और सीमांत लागत ज्ञात करता है। सेम वही प्रोसेस, उत्पादन की इकाई से कुल लागत को भागा देते हैं तो औसत लागत ज्ञात होता है, और कुल लागत की अतिरिक्त इकाई ज्ञात करते हैं तो सीमांत लागत ज्ञात होता है। जैसे 20 का या खाली रहेगा बक्सा, 32 में 20 को घटा देंगे तो 12, 45 में 32 को घटा देंगे 13, 60 में 45 15, 80 में 60 गया 20। इस तरह हम लोग इस तालिका को पूर्ण। बच्चों लोग, ये जो टेबल है वो एग्जाम में आता है और इसमें फुल मार्क्स मिलता है, इसलिए इसको आप बढ़िया से समझें। समझने में अगर ज़रा भी दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।